हाई गाईज वेलकम टू कूल अकाडमी तो आज इस लेक्षिर मैथमेटिकल टूल सीरीज में आज हम लोग ट्रिग्नोमेट्री पढ़ने वाले हैं और यह पार्ट वन है तो चलो स्टार्ट करते हैं आज से हम लोग ट्रिग्नोमेट्री की बेसिक का नॉलेज लेंगे physics के point of view से ट्रिग्नोमेट्री मीन्स triangle measurement और यह हमारा एक triangle है इसका naming हम देते हैं यह A है यह B और यह C और इसमे तीन angles एंगल A हम लोग इस तरह परदेंड करते हैं आंगल B इस तरह और आंगल C इस तरह और इसके side का representation a के सामने small a angle c के सामने small c और angle b के सामने small b ये length denote करता है east side का side का measurement हम लोग easily करते हैं अराम से measure करते हैं हमारी unit length की होती है meter, centimeter angle का measurement हम लोग ने अब तक 9th class में degree में किया था यहां हम कुछ different units लेंगे radian हम लेंगे angle की unit वो किस तरह define है पहले angle ये देख लेते हैं suppose कर लो ये हमारा initial line है और ये rotate होके after some time ये कुछ इस तरह बन जाता है और ये एक arc हो जाता है circle का ये angle theta से हम denote करते हैं length r ले ले लेते हैं और ये arc radius r हो गया और arc की length हम लोग L लेते हैं theta हमारा इस तरह define होता है that is theta is equal to l by r that is angle is equal to arc upon radius अब यहाँ पे आप देखो ये unit less है इसकी भी unit length की meter में है और r की भी unit meter में है cancel लेकिन इसकी unit हम define करते हैं radian से इसको इस तरह लिखते हैं और इस तरह denote करते हैं एक example लेते हैं let it be r की value अगर हम 2 meter लेते हैं और इसकी point 2 meter ले लें तो अगर angle हमझे निकालना हो this angle is arc upon radius it will become 0.1 radian actually यह हम लोग ने अब तक नहीं पढ़ा था radian इससे हमारा clear नहीं हो पाता कि actually कितना degree angle बना है जो कि हम लोग शुरू से बच्पन से ही पढ़ते आ रहे हैं class 6, 7 से पढ़ते आ रहे हैं degree में angle तो हम इसे पहले convert करके देखते हैं यह angle कितना degree है और उसके लिए हमारा define है that is pi radian is equal to 180 degree यह हमारा equation है radian और degree को relate करने का और अगर हम मुझे radian में या degree में find out करना है angle तो हम simple इस तरह लिखेंगे 180 degree divided by pi और जो angle हमारा radian में दिया होगा है यहाँ लिखेंगे और अगर मुझे find out करना है radian में तो हम लिखेंगे pi उपर और नीचे लिखेंगे degree और जो angle को convert करना है degree में वो हम लोग यहाँ लिखेंगे यह actually हमारा formula है और इससे dimensionally हम याद करेंगे degree find out करना है तो 180 उपर degree में आ गया यह और radian radian cancel हो जाएगा तो यह हमारा degree में आ जाएगा उसी तरह 180 degree 180 degree है radian में find out करना है radian उपर degree degree cancel और मुझे radian में यह angle मिल जाएगा तो अगर हम लोग यहाँ देखे degree में convert करना चाह रहे है तो यह हो गया degree और हमारा यह हो गया 180 degree by pi 0.2.1 radian यह cancel out हो जाएगा it will become 180 divided by pi 0.1 से multiply करेंगे तो यह 18 by pi और इसको हम लोग करेंगे तो यह आ जाएगा 5.732 यह कुछ यह हम लोग का अब visualize हो रहा है कि यह एंगल हमारा 5.732 डिग्री है इस radian में define नहीं हो रहा है लेकिन physics में हम लोग कई जगा radian ही use करेंगे wave motion हो गया simple harmonic motion हो गया वहाँ जादा तर हम एंगल को radian में ही represent करेंगे सिंपल सी बात है कि वहाँ कोई particle circular motion करता है one complete तो यह 360 डिग्री बनाया तो हम वहाँ पर लिखेंगे 2 pi radian तो अक्सर हम लोग इस तरह use करेंगे इसलिए हम लोग को कुछ जो हमारी standard डिग्री आए जो हम बार बार use करते हैं उसका mindset हमारा radian में हमेशा होना चाहिए for example suppose कर लो 30 degree 0 degree का तो 0 degree radian वहाँ 30 degree का हम radian देखेंगे pi by 6 आप यहां रखेंगे तो pi by 6 आजाएगा 45 degree का हम रिखेंगे pi by 4 radian 60 degree pi by 3 radian 90 degree pi by 2 radian 120 degree 2 pi by 3 radian right at least यह angles को convergence मुझे radian में pi heart याद होना चाहिए सोचना नहीं पढ़ना चाहिए कि यह angle degree में कितना होगा right इसके आगे भी हम further divide करते हैं लेकिन physics में हम नहीं करते first chapter में हम लोग पहले लख्स पढ़ रहे होते तो वहाँ पर थोड़ा बहुत यूज है कि 1 degree को हम further divide करते हैं 60 part में उसको minute में लिखते हैं फिर 1 minute को हम further divide करते हैं second में इसको इस तरह double dash represent करते हैं तो इस तरह कुछ हम लोग वहाँ पर represent करेंगे further यह minute or second हमारा time नहीं है जिस तरह हम one meter को centimeter और millimeter में हम divide करते हैं further उसी तरह degree को भी हम minute or second में इस तरह लिखते हैं divide करके for example अगर हम बात करें one radian को अगर हम दो लिखना चाहें तो हम लिख सकते हैं 180 degree by pi और इसको हम जब रेक करेंगे 57.3 degree की आसपास आएगा और इसको अगर minute में लिखना चाहें तो 57 degree 17 minute और 44.8 seconds यह आएगा और इसको अगर हम लोग देखना चाहें तो हम कुछ इस तरह देख सकते हैं इसको अगर हम 22 by 7 लिख दें और इसको फिर हम 118 into 7 यहां 22 से इसको डिवाइड करें 182 into 7 यह हो जाएगा हमारा 1260 यह 5 तेमस जाएगा यह जाएगा 5, 5, 2 is 10 और 1, 5, 2 is 11 यह आगया 6 और यह आजाएगा 1 यह 0 और फिर 7 ताइमस जाएगा तो इस विल बिकम 14 54 और रिमेंडर हमारा जाएगा यह दाट इस 6 नाव दिस यह जो बचा हमारा 6 डिग्री है इसको हम लोग वापस मिनिट में कनवर्ट करेंगे तो इस विल बिकम 360 और फिर से हम यह डिवाइट करेंगे 22 और 360 और यह जाएगा वन टाइम जाएगा यह जाएगा 22 देन फो वान फिर हम जीरो से उतारा तो यह आ जाएगा घाएगा सिक्स टेम से जाएगा सिक्सटो जा ट्रेल यह हो गया हमारा फिर रिमेंडर राया एट तो इतना हो गया हमारा मिनट फॉर्दर हम 8 को मल्टिप्लाई करा 60 से तो यह आ जाएगा हमारा 480 और यहां जाएगा 52 टाइम्स 44 यह जाएगा 4 यह 0 52 जा 44 के आसपास आ गया तो यह हम 22 लेख सकते हैं तो हमने जब मैनुली इसको बनाया तो यह आगया हमारा वन रेडियन इस इकोल टू 57 डिगरी 16 मिनट 22 सेकंड यह हम लोगने मैनुली कैलकुलेट किया है जहां पर हमने एप्रॉक्स वैलू पाई की लिए 22 बाई 7 लेकिन अगर हम कंप्ट्यूटर से निकालते हैं तो यह हमारा करेक्ट नचीजदी बाते ही हमारी ह्या अगल्स के बारे में अब हम कुछ रीशयू के बारे में जानते हैं जो साइन कため क्या होते हैं और हमने कैसे डिफाइन करते र scrutin गाईसव्राइश तो अब हम लोग बात करते ए ये बी और ये सी हम ये आंगल लेते हैं दिस आंगल बी को ले रहे हैं लेट इट भी ठीटा ध्यान रहे कि अगर हम ये आंगल लेते हैं तो हमारा परपेंडिकुलर इसके ठीक सामने यह perpendicular हो गया और यह base हो गया हमारा और यह हो गया hypotenuse अगर हम यह angle लेंगे यह वाला angle तो perpendicular हमारा यह हो जाएगा base यह हो जाएगा hypotenuse तो हम इस angle theta को लेके देखते हैं और हमाई trigonometrical अगर हम लोग at random लें ratios हमारी इस राइट रैंगली में कितने बनते हैं sides की ratio तो यह हो जाएगा P upon H लिख सकते हैं that is P upon H हो सकता है इसका reverse कर दें H by P फिर हम B upon H लिख सकते हैं इसका उल्टा कर दें हम H by B और P by B यह possibilities है हमारी और इसका उल्टा कर दें B by P यह इतनी possibilities हैं हमारे side के ratios की right angle triangle में तो इसको हम लोग जो पापेंडिकुलर पॉन हाइप आउट निउस है इसको हम define करते हैं sin theta से और इसका reverse हो जाता है cos theta और इसको हम define करते है cos theta से और इसकी reverse हो जाता है sec theta और इसको हम tan theta से define करेंगे और इसका reverse cot theta इस तरह आप देखोगे तो हमारी यह six trigonometric ratios मिलते हैं और यह angle vary करता है तो उसके according हमारी इनकी value भी vary करती है अब हम बात करते हैं क्योंकि perpendicular hypotenuse और base हमारा relate हुआ है that is hypotenuse का square must be equal to perpendicular square upon plus base square तो इसका मतलब यह आपस में सब related होंगे अगर हमारा यह तीनों sites आपस में related है इसको हम एक देख सकते हैं अगर हम h square से divide कर दें इस equation में तो यह जाएगा cos square theta और यह equal to one यह हमारी identities आ जाती है अभी h square से divide किया अगर हम 20 square से divide करेंगे फिर perpendicular square से divide करेंगे तो हमारी तीन equations हमारी आ जाती है basic equations वो कुछ इस तरह आती है that is one plus tan square theta is equal to sec square theta या one plus cot square theta is equal to cos square theta right guys तो यह हमारी बड़ी important identities है जो अकसर हम लोग use करेंगे physics को पढ़ते समय और math में तो बहुत ही use करते हैं हम लोग इसको एक और relation है आप यहाँ पर देखो अगर sin by cos करेंगे तो मुझे tan मिल जाएगा और इसको relation को भी हम लोग बहुत use करते हैं that is tan theta is sin theta by cos theta यह हमारी basic identities हुई जो हमें याद होनी चाहिए और हम अकसर use करेंगे cos square को change करना है sin square term में तो हम लिख सकते हैं cos square theta is one minus sin square theta और sin square को change करना है cos square theta में तो हम लिख सकते हैं one minus cos square theta right guys तो इस तरह हम equations को use करते हैं इस identities को use करते हैं कोई भी एक identities के value अगर मुझे पता है तो बाकी identities rest 5 की identities के value मुझे पता हो जाती है for example एक लेते हैं अगर मुझे given है sin theta is equal to one by two तो हम calculate किस तरह करेंगे बाकी identities को वो हम यहाँ देख लेते हैं अब sin theta one by two है हम एक right angle triangle बनाएंगे एक तरीका simple तरीका है आप यहाँ पर put करके different different values निकाल सकते हैं तो कि अगर आप यहाँ देखेंगे sin की value put करेंगे तो we will find cos theta cos theta की value मिल जाएगी तो sec square theta की cos का ultra क्या हो गया sec और फिर आप tan की value निकाल देंगे sin की value पती है तो cos 1 की value reverse हो जाएगी तो cot की value यहाँ से निकाल सकते हैं लेकिन हम अगर triangle से देखें तो triangle हम यह theta बना लेते हैं यह one बना लेते हैं और यह पापर निकुलप और hypotenuse होता है तो यह two हो गया और तो यह base आपका क्या हो जाएगा two square minus one that is under root three तो हम बाकी identity इस triangle से लिख सकते हैं बाकी के च्छे sign given था cos theta हमारा आजाएगा root three by two base upon hypotenuse tan theta आजाएगा हमारा one by root three इसी तरह cos theta निकल गया sin theta आपका दिये ही था हो गया one by two तो इन सब का reverse कर देंगे तो sec theta मुझे मिल जाएगा two by root three cosic theta मिल जाएगा मुझे that is इसका ultra two हो गया और quad theta आपको मिल जाएगा इसमें हमारा two three तरह अगर एक trigonometrical ratios जो हमारी यहां पर दी हुई है अगर वो पता है तो हम बाकी की बचे हुई trigonometrics ratios हम निकाल सकते हैं आप question होता है कुछ particular angles के इनकी values कितनी होगी trigonometrical ratios for example sin 30, sin 90 जो इनकी values हमारी कितनी होगी cos 30 इसको हम लोग देखते हैं तो कुछ standard हमारे angles हैं उनकी trigonometrics ratios sin cos tan बाकी कितीन और मुझे by heart याद होने चाहिए जैसे suppose कर लो हम जो angle याद रखेंगे 0 हो गया 30 45 60 90 means acute angle हम याद करेंगे बाकी की और angle हम कैसे नकालते हैं वो हम लोग आगे discuss करेंगे और इसको निकालने में मुझे sign चाहिए sign of zero, sign of 30 आप कोई method trick नहीं याद रखीगा यह value आपको by heart याद होनी चाहिए इसलिए मैं यहाँ पर आपको trick नहीं बताना चाह रहा हूं क्योंकि फिर आप जब भी exam आएगा पहले वो चीज लिखोगे फिर इसके बाद आप value को याद करोगे ऐसा नहीं होना चाहिए यह को by heart याद होना चाहिए तो आप कैसे याद करना आप देखो sign 00, sign 30, half that is 1 by root 2, sign 45, sign 60, root 3 by 2 और यह 1 right cos की value देखनी है तो यह हो जाएगा हमारी cos 01, cos 30, root 3 by 2 cos 45, same होता है root 2, यह हो जाएगा 1 by 2 और यह हो जाएगा 0 यह values हमारी by heart याद होनी चाहिए कोई trick नहीं है कि आप पहले उसे लिख रहे हो 1 divided by 4 and so then root वो method आपको नहीं वो apply ही नहीं करना है by heart याद होनी चाहिए आपको अगर आपको tan भी चाहिए तो आप तो simple है यह tan भी आपको by heart होना चाहिए tan 00, tan 30 that is 1 by root 3 tan 45 1, tan 60 root 3 और tan 9 to infinity at least यह तीन trigonometrical ratios आपको by heart इस angles के होने चाहिए अब कोई ज़रूरी नहीं है कि आपके questions में 90 से कम eye angle आपको उससे ज़ादा angle आता है तो आप कैसे निकालेंगे उसका एक method है जिसको हम लोग यहाँ पर apply करेंगे इसको जानने के से पहले हम coordinate के बेरे में जान लें कि यह हमारे चार coordinate होते हैं यह first होता है यह second यह third यह fourth अब आप यहाँ पर देखो यहाँ पर सभी trigonometric ratios positive होते हैं यहाँ sign positive होता है यहाँ tan और यहाँ cost इसको याद करने का तरीका बहुत सारा है after school to college add sugar to coffee तो बहुत सारे तरीके हैं जो आप याद करना चाहें तो यहाँ पर all values यहाँ sign और इसके भाई जो है कोसे यहाँ tan और court यहाँ cost और सिक positive होंगे इस sub coordinate में अब suppose कर लो तरीका कैसे है निकालने का अगर 90 रहता है या मेरा 270 रहता है degree 90 means pi by 2 और 270 means 3 pi by 2 इस तरह radian भी मुझे याद रखना है साथ में क्योंकि हम physics में जाद तर radian यह use करेंगे तो अगर यह रहता है तो उसका पहला तरीका है सबसे पहले आप यह देखो वो value कहां किस coordinate में जा रही है उस coordinate में अगर वो positive है तो हम final result positive रखेंगे नहीं तो हम negative रखेंगे सर्फ इस चीज़ को देखेंगे तो according to क्या हो जाएगा according to आपका quadrant positive और negative और simple दूसरा है अगर sign होगा तो किस में चीज़ जाएगा cos में और cos होगा तो sign में और tan होगा तो cot में और cot होगा तो tan में हम convert करेंगे तो एक example हम लेते हैं suppose कर लो मुझे निकालना है sign 120 degree यह हो जाएगा हमारा sign हम लिख सकते हैं 9 plus 30 अब आप देखो 90 plus 30 कहां पे आ रहा है 90 यह हो गया हमारा यह पाइबाइट वाइट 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 और यह हो गया 180 means pi यह हो गया 270 means 3 pi by 2 और यह हो गया 0 तो 90 plus हमारा second point में आया second point में हमारा sign positive है तो यह positive होगा और because of 90 है तो यह change जाएगा cos 30 और इसकी value आजाएगी that is root अब यही अगर cos 120 होता तो आप लिखते cos 90 plus theta अब यहाँ पे आप cos 90 plus theta किस coordinate में आ रहा है second में सिर्फ sign और cos एक positive है cos negative है तो हम यहाँ पे कर लिए negative because of 90 cos changes to sign तो हम से sign 30 लिख देंगे theta हमारा यह है और यह हो जाएगा हमारा minus 1 by 2 यह मुझे अच्छे से आना चीए suppose कर लो मुझे 180 second method यह 90 और 2 का हुआ आप देखो 180 या 180 का multiple आप कोई भी ले लो 360 या something जो भी रहे n into something इस condition में कोई हमारा trigonometric ratio change नहीं होगा only sign पे हम ध्यान देंगे no change in trigonometric ratios जो sign है trigonometric ratios हमारे change नहीं होगे not change only change जो होगा वो sign हो सकता है it depends upon the coordinate यह प्लस होगा या minus depend कर रहा है कि वो trigonometric ratios इसको मुझे निकालना है वो किस coordinate में आ रहा है for example अगर यहीं पे अगर हम लेगे फिर चलेते हैं इसको हम लोग फिर से लेखें तो हम लेख सकते हैं sign hundred eighty sorry only twenty is equal to sign hundred eighty minus sixty अब यह angle हमारा कहां आ रहा है second coordinate में और वहाँ पे हमारा क्या sign positive है तो हम यहाँ पे लेखेंगे sign sixty और इसकी value होगी root three by two minus sixty अब यहाँ hundred eighty minus sixty किस content में आ रहा है second में यह कौन सा angle है इससे कोई मतलब नहीं है यह आपका obtuse यह बहुत बड़ा angle हो सकता है आप यहाँ पे द्रस concentrate रहेंगे hundred eighty है three sixty है anything है तो हम इस angle को देखेंगे और यह आ जाएगा हमारा minus cos sixty और यह हो जाएगा हमारा minus half right guys तो इस तरह हम hundred eighty और three sixty को deal करते है three sixty रहेगा तो plus minus ऊपर आ जाएगा minus रहेगा तो third coordinate में और plus रहेगा तो आपका plus coordinate में आ जाएगा यह हुआ हमारा simple logic जो हम higher angle निकाल रहे होते हैं और इससे भी higher angle निकाल सकते हैं उसमें हमारा third case होता है कि अगर हमारा कोई भी n into three sixty यह रहे plus minus theta अगर ऐसा रहे हमारा trigonometrical ratio इसकी value निकालना हो sign पर यह कोई भी trigonometrical function let it be x हो ले ले हम तो इसकी value आप simply लिखेंगे x कोई भी trigonometrical ratio है plus minus theta और इसकी value आप plus और minus according to this thought लिखेंगे वो होगा sin minus theta is always minus sin theta cos minus theta is cos theta और tan minus theta is minus theta is minus 10 theta हम इसको इस तरह इसको पूरे में अप्लाई कर देंगे और according to फिर हम sign देखेंगे यह n into 360 आप अगर logical देखो तो यह एक बार बुरा घूम गया है उसके बाद जो angle आ रहा है फिर एक बार घूमेगा और फिर angle आएगा तो actually यह वापस अपने base में आ जा रहा हैंगे तो इस तरह यह हम इसकी वैलू निकालते हैं प्लस माइनस कर लिए तो हम किसी भी आइंगल की हम वैलू निकाल सकते हैं तरीक आईगी होगा अगर बहुत बड़ा angle है उसमें से 360 का multiple हम किनारी कर लेंगे और जो बचा हुआ angle है उसको यहां लिख देंगे चाहिए प्लस में या माइनस में और वो sign function हम यहां पे लगाएंगे अगर sign minus theta और minus sign 10 minus theta आएगा तो minus 10 theta और cause में रहेगा तो positive यह रहेगा right guys तो यह basic तरीका हुआ आपको जब angle निकालना हूँ जब वो 90 से जादा हूँ 180 से जादा हूँ तो कौन से method हम apply करके उसकी value निकालेंगी यह हमने आपको बताया इसको आपको भूलना नहीं है और खास्तोर से आपको यह सब चीज़ें नहीं भूलना है साइन 90 माइनस थीटा यह हमेशा by heart है यह हमेशा cos थीटा होना चाहिए cos 90 माइनस थीटा यह भी हमारा क्या reverse हो जाएगा ना साइन थीटा को इससा फर्स component में है लेकिन अगर प्लस में रहे cos 90 प्लस थीटा की value क्या होगा हम 90 देखते ही आपको क्या है साइन में होगा 90 प्लस थीटा थीटा को इतना बड़ा हो उससे हमारा कोई मतलब नहीं हम देखेंगे 90 90 प्लस सम्तिंग किस कोडिन में आएगा लाट इस सेकेंड वहां पर सिर्स साइन और कॉसिक पॉजिटिव है तो आप्तमाटिक यह 90 है तो इसका हो जाएगा साइन और साइन थीटा और कॉस जो है हमारा 90 प्लस थीटा मीन सेकेंड में होता है तो यह साइन निगेट हो जाएगा तो यह छोटे-छोटी चीज़ें हैं जो हमेशा बाई हार्ट याद होनी चाहिए एक एग्जाम्पल लेके हम 360 वाला भी देखते हैं जैसे सपूस कर ले कॉस में हमें निकालना है कॉस सेवन सिस्टी फाइब डिग्री निकालना है या मुझे निकालना है को धार्श 6 ibow ybor साइम 660 की वैडू तो इसको भी हम इस तरह को जो बड़े आंगल्स होते हैं उसमें से हम सबसे पहले 360 को उसका मुल्टिपल अलग करते हैं तो यहां पर हम दिख सकते हैं कॉस्ट टू इंटू 360 यह हो जाएगा हमारा 720 और प्लस 45 कर देंगे तो हमारा 65 हो जाएगा 765 और यहां पर हम सीधे कॉस प्लस कॉस प्लस 45 पर लगा देंगे तो इसकी वैलू आ जाएगी हमारी कॉस 45 और इसकी वैलू हो जाएगी तो यह सिंपल है इसी तरह अगर हम यहीं पर देखें तो यह 720 के आसपास है तो हम लिख सकते हैं कॉस उसी तरह टू इंटू 360 माइनस कर देते हैं हम 60 तो अब यहाँ पर हम पूरे पर लगाएंगे कॉस माइनस 60 यह हो जाएगा हमारा कॉस माइनस थीटा कॉस थीटा तो यह हम कॉस 60 लिखेंगे यह हो जाएगा हमारा 1 बाई 2 इसी तरह यहाँ भी आप देखो साइन 2 इंटू 360 720 के आसपास है माइनस 60 और यहाँ पर हम लगाएंगे साइन माइनस 60 इट विल बिकम माइनस साइन 60 साइन 60 इट विल बिकम माइनस साइन 60 डैट इस रूट 3 बैट गई तो यह बेसिक चीजे थी जो बहुत ही बेसिक थी ट्रिग्नोमेट्री के पॉइंट और व्यू से लेकिन आपको यह सब इग्दम बाई हार्ट याद होनी चाहिए प्रॉब्लम्स में यह फॉर्मला याद सूचने का नहीं होना चाहिए कि हम 90 प्लस थीटा क्या लिखेंगे कॉस 90 प्लस थीटा बाई हाट आपको यह सब चीजें याद होनी चाहिए तो आज का लेक्चर हम यहाँ पर फिनिश करते हैं नेक्स लेक्चर में कुछ और हम ट्रिग्नोमेट्री रिश्यूस में एडिश सेकेंड वीडियो पार्ट टू ट्रिग्नोमेट्री में अगर आप तक अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब करें लाइक करें कमेंट करें थैंक्स फो वाचिंग गाईज बाई बाई